और इस खेमे में पिछले ओवर में ये देखिए कुछ बेहतरीन शॉट, ये देखिए फिर से चिप किया था, कोई बहुत ज़्यादा ताकत लगाई नहीं शॉट के पीछे। और शॉट भले वाहन अलग ही हो लेकिन मैदान के बाहर बड़ी ताकत लग रही है डांस करने में। प्रिंस आए हैं जिन्होंने अभी तक इस टूर्नामेंट में अच्छी गेंदबाजी की है, हालांकि आज बल्ले से बहुत ज़्यादा कमाल दिखाया नहीं। निरंजा सामने है, निरंजा की कोशिश यही रहती है कि जितना जल्दी वो सिंगल ले, 2 गेंदों में 2 ही रन बनाए हैं। ऑफ साइड पर फैलाव लिए हुए फील्ड है, थर्ड मैन सर्कल के अंदर है, पॉइंट है, कवर है, स्वीपर कवर एक फील्डर है, लॉन्ग ऑफ पे फील्डर है, लॉन्ग ऑन पे एक बाउंड्री राइडर्स है। और अब एक और फील्डर को स्क्वायर लेग बाउंड्री की तरफ भेजा है। तो 4 बाउंड्रियां पे हो गए खिलाड़ी इस समय। आप बाउंड्री पे कहीं भी फील्डर लगाइए, फील्डर पीछे दौड़ रहे हैं, क्या ये कैच हो जाएगा? जी नहीं, कैच तो नहीं हुआ, चौका हो जाएगा। अभी देखना पड़ेगा क्या ये गेंद बाहर जाकर गिरी है। आप बाहर पूछ रहे हैं जरूर, क्या 6 तो नहीं हो गया? इस बार बल्लेबाज है निरंजा जिन्होंने चौका लगाया पहली गेंद पर, ताकत लगाई थी शॉट के पीछे और ये गेंद सीधी फील्डर के पास थी और ये देखना होगा कि ये गेंद अंदर ही गिर गई। 6 रन आए, 50 का आंकड़ा पार हुआ, 53 पर पहुंच गई Punjab De Sher की टीम 3.1 ओवर में ही। और निरंजा के बल्ले से निकलने वाला पहला शॉट फुल टॉस, गेंद फिर से हवा में और हवा में ही बाहर चली गई। और ये जोश आया अब दोनों बल्लेबाजों में, बैक टू बैक बाउंड्री आती है, बैक टू बैक छक्के भी आ गए। और ये तो अब पंजाब का भंगड़ा देखने को मिलेगा ही आपको, और इसी चीज का इंतजार है दर्शकों को कि कब वो पंजाब का भंगड़ा हो, पंजाब का डांस देख लो, क्योंकि 2 मुकाबले हार गए हैं। हालांकि मैदान पर यदि आप देखें जो समर्थन है वो पूरा अधिकतर दर्शक Telugu Warriors के समर्थन में है, लेकिन अच्छे खेल का भी वो बराबर लुत्फ उठा रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं। निरंजन जी कल बल्ला अभी तक शांत था, लग रहा था कि वो स्ट्राइक रोटेट करेंगे, लेकिन इस बार उन्होंने कहा मैं अपना भी योगदान दूंगा। और यही वजह कि 3.2 ओवर में स्कोर पहुंच गया 59 पर। क्या Telugu Warriors इस मुकाबले को गंवा देगी। क्या Punjab De Sher इस मुकाबले को जीतेंगे? फिर से आगे निकले हैं, इस बार ठीक बॉलर के ऊपर से, हालांकि गेंद काफी पहले गिर गई, सिंगल मगर आ जाएगा। 60 हो गया स्कोर इस सिंगल के साथ।
तो बहुत सारे सवाल छोड़ दिए आपने और 39 गेंदों से 50 रन ये बताता है कि बिल्कुल चेजेबल है, लेकिन इनको यकीन नहीं हो रहा है कि इतनी पिटाई इनके गेंदबाजों की हुई है। 60, एक विकेट का नुकसान, महज 3.3 ओवर, पावर प्ले का जमकर इस्तेमाल किया। Left hand right hand batting combination ने अभी अभी निंजा ने पार्टी ज्वाइन किया है और दो बड़े शॉट्स देखे एक ही क्षेत्र में, और एक पर 4 एक पर 6, दो छक्के back to back in fact आए वहां से। 39 गेंदों से 50 रन। मयूर इस समय है स्ट्राइक पर, कहाँ ये गेंदबाजी करेंगे? और जब रन्स बनते तो जितना मर्जी अच्छा गेंदबाज हो उसके ओवर्स में भी रन जाते हैं, यही कुछ दर्शाया यहाँ पर। अभी तक के खेल ने अच्छा गेंद, डॉट बॉल, बढ़िया वापसी प्रिंस की, बैक टू the bowler वहां पर खेला था मयूर ने। और ये देखिए लटकते हुए चेहरे और ये मुस्कुराते हुए चेहरे, Anuj Khurana, he is happy. अभी भी पूरी तरीके से हंस नहीं पा रहे हैं क्योंकि खाता खुला नहीं है, लेकिन पता है कि उनकी जो ट्रेन है वो पटरी पर अब सरपट दौड़ने लगी है। अंतिम दो गेंदें इस ओवर की बाकी हैं, स्लिप अभी भी नहीं है। इंतजार किया, ये खासियत थी शॉट में और गैप भी वहां पर तलाशा, मौका बनेगा जरूर, लेकिन अच्छी फील्डिंग, रन्स बचाए अपनी टीम के लिए, ये जरूर आप उनको शाबाशी दे सकते हैं और बहुत अहम काम किया। A23 replay देख सकते हैं आप, बिल्कुल बाएं हाथ से पूरा समर्पण वहां पर दिखाई दिया, रिले थ्रो आया वहां से, सब कुछ घटित हुआ वहां पर। Good cricket all around. अंतिम गेंद इस ओवर की बाकी, रोमांच पूरी तरीके से बना हुआ, न केवल एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में बल्कि घर घर में जहां जहां पर भी इस टेलीकास्ट को देखा जा रहा है, टेलीविजन पर, CCL के ऐप से, मोबाइल पर। ड्राइव, कवर ड्राइव बहुत बेहतर, पीछे डी पॉइंट पर फील्डर मौजूद। सिंगल के साथ ओवर समाप्त, 63 पर 1 पंजाब।
Thaman अच्छी लाइन पर गेंद, धीमी गति गेंद करते हैं ताकि बल्लेबाज को यदि शॉट खेलना है तो वो ताकत का इस्तेमाल करें। और मैदान पर फ्लड लाइट चल चुकी है, जिस बात की मैं चर्चा कर, थोड़ी मैदान पर लाइट कम लग रही थी। और इस बार ड्राइव क्या है, बैक फुट नहीं फ्रंट फुट पर आकर ड्राइव किया है, बाउंड्री के साथ अपना अर्धशतक पूरा किया है। बारले हैप्पी हैप्पी बाउंड्री आई है, 52 पर पहुंचे चौके की मदद से। शानदार 338वीं बाउंड्री है ये और बधाई निश्चित रूप से डिजर्व करते हैं। और पूछ रहे हैं तुम खुश हो ना, आज ये दिखाया, हेलमेट नहीं उतारा लेकिन बेहतरीन ड्राइव किया, फ्रंट फुट पे आए थे और क्रीज की गहराई का इस्तेमाल किया। अब टीम पे कोई प्रोटेक्शन है नहीं।
अर्धशतक बनाया शानदार।
और पाजी ये बल्ला उनको दिखाया जिनका जन्मदिन था कि ये मेरी तरफ से आपके लिए गिफ्ट है। और बबल वहां पर खड़े थे, 20 गेंदों से 52 रन की ये जबरदस्त पारी। इस बार फिर से नजाकत गैप नहीं तलाश पाए, नॉन स्ट्राइकर एंड पर आगे निकल गए थे वहां पर निंजा। ये भी छटपटा रहे हैं क्योंकि उनको भी अच्छी शुरुआत मिली, दो बड़े छक्के उन्होंने भी जड़े हैं। तो अब तो आक्रमण के दोनों द्वार खुल गए हैं और 33 गेंदों से 43 रन मॉडर्न क्रिकेट में कोई बड़ी बात नहीं है। इस बार क्या करीबी बात है, क्या बल्ले का कोई किनारा लगा है? स्लॉग स्वीप की कोशिश थी, बैकफुट पर पीछे ढकेला था गेंदबाज Thaman ने और अच्छे से टाइम नहीं कर पाए थे। मौका था क्या वहां पर? क्लोज होगा, बहुत करीब होगा, बातचीत चल रही है।
डीआरएस की बात हो रही है और इशारा की, और लगता तो मामला काफी नजदीकी था, लेकिन लॉन्ग ऑन से जो फील्डर दौड़कर आए थे उन्होंने कोई सूचना दी है। लॉन्ग ऑन से कैसे जज कर सकते हैं आपकी आउट था क्या नहीं था, और इसीलिए नाराज भी हो रहे हैं Thaman, थोड़ा सा नाराज भी हो रहे हैं कि यार क्यों डीआरएस नहीं ले रहे, मैं कह रहा हूँ मेरी बात तो मान लो, नहीं मानी। और डीआरएस लेते तो शायद फेवर में परिणाम जा सकता है, लेकिन इस बार नहीं लिया तो फिर आप तैयार रहिए, आगे निकले, बड़ा शॉट खेला, सिंगल तो मिल ही जाएगा। लेकिन फिर भी तारीफ करनी होगी Thaman की, अभी तक 5 रन दिए इस ओवर में। पिछले यदि ओवर्स की बात करें तो हर ओवर 14-15 रन का ओवर आया है, इस ओवर में मात्र 5 रन आए हैं, एक गेंद बाकी है। निंजा यदि बड़ा शॉट नहीं खेलते तो एक अच्छा ओवर कहलाएगा। 68 रन बन गए हैं, 31 बॉल 42 रन, काम कोई मुश्किल नहीं है क्योंकि 9 विकेट अभी सुरक्षित है, महत्वपूर्ण बात है। लेकिन ये क्रिकेट है, ये कब करवट ले जाए कहना मुश्किल है। फील्डिंग में परिवर्तन, Thaman बार बार, क्योंकि एकमात्र उम्मीद है कि शायद वो विकेट ले ले। ये जिस बात की मैं चर्चा, यॉर्क करा दिया, यॉर्क करा दिया और निंजा की वापसी करा दी। मैं इस बात की चर्चा भी कर रहा था, वो जिस तरह फील्डिंग में परिवर्तन कराया है और उम्मीद उन पे थी कि वो विकेट लेंगे, उस उम्मीद पे खरे उतरे हैं। बिल्कुल यॉर्क करा दिया, बल्ला जब तक लाए तब तक गेंद ने स्टंप बिखेर दी और ये खुशी की लहर दौड़ी है। 15 रन बनाए, 68, 2 विकेट।